हेलो सुटेंट्स मैं हूं प्रग्यामिशा एंसादेवी देरु के वेलकम्स यू इन दिस वीडियो स्टुटेंट मैंने प्रॉबबिल्टी चाप्टे के जब इंपॉर्टेंट क्वेशिंज का जो वीडियो निकाला था उसके एन में मैंने आप कुछ प्रैक्टिस क्वेशि वेंजडियों स्टुडेंट्स इनों ने हमीस क्या बोला इनों ने भी कि हमने एक लीपियर स पूर्ड़ों को श्टुडेंट्स मädेफ्रों पहले हाण और क्या होता है व्याईल देजट्स अंब 52 weeks मतलब 52 Wednesdays तो definite है but two days का क्या चक्कर है students two days का यह आपको पहले भी समझा चुकी हो two days में हो सकता है first day Sunday हो जाए second day Monday हो जाए यह first day Monday, second Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Friday, Saturday, Saturday and Sunday अब students अब इन्होंने question हमें क्या दिया हो था इन्होंने हमें question दिया हो था कि हमें निकालना है कि क्या chances है कि उस लीप यह में 53 Wednesdays आए right students अब friends यह जो चीज़े हमने निकाली वो तो हमने total outcomes निकाल ली है कि seven outcomes में से कुछ भी हो सकता है उन two days में right बट इन्होंने हमें का है हमें Wednesdays की निकालनी है Wednesdays की निकालेंगे students तो आप देख पा रहे होंगे in total outcomes में से there are two outcomes जिसने से हमें Wednesday दिख रहा है right students तो यहाँ पर मतलब first case से हमारा Tuesday and Wednesday and second है Wednesday and Thursday right students तो यहाँ पर students हमारे इन दो मतलब दो outcomes दो favorable outcomes आ रहे है out of these seven total outcomes one two three four five six seven तो हमारी probability क्या आगे probability का formula students क्या होता है probability का formula होता है number of favorable outcomes upon the total outcomes right students तो favorable outcomes कितने हो गए two हो गए हमारे total outcomes कितने है students seven है तो हमारा final answer कितना आ गया students two by seven right आईए हम अपना next question देख लेते हैं our next question is 17 cards numbered one two three two seventeen are put in a box mixed thoroughly one person draws a card from the box find the probability that the number on the card is divisible by three and two both अब students इसमें देखने वाली बात इन्होंने हमें क्या बोला question में इन्होंने बोला कि हमारे पास 17 cards है means हर card पे one से लेके 17 तक numbers लिखे हुए हैं और वो हमने एक box में डाल लिए और उसको अच्छे से mix कर लिया हमने box में फिर उसके बाद एक person ने उस box में से एक card निकाला तो ह हमें probability निकालनी है कि क्या probability है कि जो card निकला है उस पे जो number लिखा हुआ है वो divisible by 3 and 2 बोथ हो तो students यहां पे मैं आपको पहले भी आपको मैं पहले वीडियो में भी आपको and का मतलब बता चुकि हूं students and का मतलब होता है same time पे जो number card पी लिखा हुआ है वो divisible by 3 भी हो at the same time व हम लोग students देख लें तो total क्या था students हमारा cards थे उनमें हमारा 1,2,17 numbers लिखे हुए थे राइट अब इन्होंने बोला कि at the same time मतलब and का मतलब क्या है at the same time वो number divisible by 3 भी हो and at the same time वो number हमारा divisible by 2 भी हो राइट तो students हम देख लेते हैं इसमें से कौन चैसे number है जो 2 और 3 दोनों से ही जाते हूं तो पहला हो गया 6 दूसरा हो गया 12 और तो हमें कोई भी number ऐसा नहीं दिखाई दे रहा तो students हमारे favorable outcomes कितने आ गए 6 और 12 मतलब कितने हो गए 1 and 2 2 favorable outcomes हो गए out of total कितने outcomes है students हमारे पास total outcomes है हमारे पास 17 क्योंकि इन्होंने कहा है cards में 1 से लेके 17 तक number लिखे हुए तो students वो हमने 1 से लेके 17 तक number जो लिखे थे तो हो गए हमारे पास total outcomes और favorable outcomes आ गए 2 तो हम finally हमारा students answer क्या आचुका है answer आचुका है हमारा 2 by 17 students इसे question में हमें second part भी दिया हुआ था find the probability that the number on the card is either divisible by 3 or 2 मतलब अब इन्होंने कहा कि हमें ये probability निकालनी है कि जो card उस person ने बाहर निकाला randomly उस card पे जो number लिखा हुआ हो वो divisible by 3 भी हो और divisible by 2 भी हो अब और का मतलब students मैं आपको पहले भी mention कर चुकी हूँ और का मतलब plus होता है right तो हम पहले देख लेंगे कि divisible by ये 1 से लेके 17 तक कौन-कौन से numbers ऐसे है जो divisible by 3 हो तो वो कौन-कौन से students 3 है 6 है 9 है 12 है 15 है right students मतलब तो हमने लिख लिए 3, 6, 9, 12, 15 and divisible by 2 students मतलब जो 2 से divide हो र 8, 10, 12, 14, 16 right अब students हम ये देख लेंगे ये हमने यहाँ पे divisible by 2 सारे numbers लिख लिए अब students हमें ये देखना है कि कितने numbers ऐसे हैं जो 3 से भी मतलब हमें वो numbers की probability निकालने है वो 3 से भी divide हो और वो 2 से भी divide हो right students तो यहाँ पे students हम देख पाएंगे तो हम ऐसे case में आपको पहले भी पता चुकी हूँ और की case में हम similar numbers को दो दो बार नहीं लेते जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे 6 है 6 है वो दो दो बार आ गया 12 इसमें भी आ रहा है वो भी मतलब दो दो बार आ रहा है 3 के case में भी आ रहा है और 2 के case में भी आ रहा है तो हम उन numbers को सिर्फ ए यहाँ पे देखें यह कितने है 1,2,3,4,5,6,7,8 यह कितने हो गया students हमारे पास यह हो गया 8 बट प्रॉब्लम क्या है students है यहाँ पे हमारे पास 2 numbers तो repeat हो रहा है ना 6,6 भी repeat हो रहा है 12 भी repeat हो रहा है तो इसका मतलब हम यह वाली list count करते हैं वक 612 नहीं count करेंगे तो हमने य students हमारे number इस लिस्ट में हमारे पास 6 आ गया इस लिस्ट में हमने इन दोनों को add कर दिया जसे कि मैंने आपको बताया और का मतलब होता है plus right तो हमने 5 और 6 को जब add कर दिया तो हमारे पस favorable outcome कितना आ गया 11 और total हमारे पास outcomes कितने थे 17 तो हमारा final answer कितना आ गया students हमारा final answer आ question देख लेते हैं our next question is an unbiased die is thrown what is the probability of getting a number less than 5 इनों ने बोला कि एक die thrown किया गया है और die आए में students कौन-कौन से numbers होते है 1 2 3 4 5 6 right लुडो वाली dice वही वाली dice की बात हो रही है यहाँ पर हम सभी खेलते हैं लुडो तो हमें पता है कौन-कौन से numbers होते है 1 2 3 4 5 6 अब students इनोंने कहा कि हमें probability निकालनी है कि जो number dice में आया वो number less than 5 था तो less than 5 यहाँ पे less than 5 कौन-कौन से 4 3 2 1 total total कितने हो गए total हो गए 4 तो हमारे पास favorable outcomes कितने आ गए 4 और total outcomes students हमारे पास कितने थे 1 2 3 4 5 6 तो total outcomes थे 6 तो यह हो गया हमारा 4 by 6 4 by 6 को जब हमने cancel किया students वह कितना आ गया हमारा 2 by 3 अब students हमाईए है अपना next question देख लेते हैं our next question is it is known that a box of 600 electric bulb contains 12 defective bulbs one bulb is taken out at random what is the probability that it is a non-defective bulb अब students इन्होंने कहा कि ऐसा माना जाता है कि 600 electric bulb के एक box में 12 bulbs आता तर defective निकल जाता है अकसर 12 निकलता है defective तो उन्होंने बुला कि वो 12 defective है उसमें से और इन्होंने कहा one bulb is taken out at random उन्होंने कहा कि अब उन्होंने मतलब total 600 bulb में से हमने एक bulb को pick up कर लिया means हमने निकाल लिया तो इन्होंने कहा हमें probability निकाल ली है कि जो bulb हमने निकाला वो non defective bulb था अब students non defective मतलब वो bulb खराब नहीं था राइट अब students इन्होंने हमें बोला कि there are total 600 bulbs और 600 bulbs में से 12 bulb defective है तो हमारे पस non defective bulbs कितने आ जाएंगे जब अगर हम इन दोनों को minus कर देंगे हमारे पस non defective bulbs आ ज जो नौन defective bulb मतलब वो bulb खराब नहीं हो तो कितने bulbs थे हमारे पास जो non defective मतलब जो खराब नहीं है वो है हमारे पास 588 तो हमारे पास favorable outcome कितना आ गया 588 और हमारे पास total outcome कितने 600 थे means there are total 600 बल्ब तो students हमने इसको जब further cancel किया है तो हमारा number हमारा जो final answer आ चुका है वो आ चु question सेम है एकदम सेम है वो मैंने थोड़ा सा इसलिए आप लोगों को दिया था ये question similar क्योंकि इस ताइप के ही questions आता two marks में one marks में देखे जाते हैं probability की तरफ से तो हम जित्ती भी practice करें वो हमारे लिए कम होती है तो इसलिए मैंने सोचा कि चली हम यही question डाल लेते हैं तो चली अब इन्होंने बोला कि एक earn में 28 balls थे जिसमें 12 red थे और remaining white थे अब students इन्होंने बोला कि हमें probability निकालनी है कि जब हमने एक ball बहार निकाला तो क्या chances है क्या probability है कि वो ball जो हमने निकाला है वो white ही निकलेगा students total balls 28 उसमें थे red balls कितने 12 बाकी कितने थे हमारे पास white तो students white balls नि total balls minus the red balls दो हमने कर दिया तो हमारे पास total white balls कितने आ गए white balls आ गए हमारे पास students 16 राइट तो यहां पर हमें इन्होंने कहा था कि probability निकालनी है आपको कि जो ball निकाला गया है उसकी probability क्या है कि वो white color का ही निकलेगा राइट तो हमारी यहां पर probability कितनी आ गई है 16 by 28 मतला 16 यहा है total number of outcomes मतला हमें 28 balls है हमारे पास total number of outcomes 28 हो गया हमारे पास यहां पर students तो यहां पर हमारा हमने जब इसको further cancel कर लिया है students 4 से तो हमारा final answer कितना आ चुका है 4 by 7 right students students यह तो थे वो कुछ questions जो मैंने आप लोगों को practice questions में दिये थे as practice questions दिये थे students मैं आपको बार-बार बोलती अगर आपको कोई doubt हो कहीं से आप पढ़ाई कर रहें अगर आपको कोई doubt है या कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो no problem at all वो भी आप मुझे पूछ सकते हैं बस आपको comment section में वो doubt अपना लिखना होगा ताकि मैं आप लोगों की help कर सकूँ and thank you so much students अगर आपको मेर यह वीडियो पसंद आया हो तो please like, comment and subscribe करना बिल्कुर भी मत भूलें thank you so much students